Hello and welcome to all, hope you all are doing great. तो जैसा कि हमारी लास्ट क्लास में हमने चैप्टर सेवन कंप्लीट कर दिया है, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर एट Audit Report. तो अभी तक हमने चैप्टर वन से चैप्टर सेवन तक जो भी चीज़ें पढ़ी है, लाइक पहले तो रिस्क असेसमेंट करना, इंटरनल कंट्रोल की इफेक्टिवनेस चेक करना, फिर उसके अगेंस्ट एविडेंस इकट्ठे करना, उन एविडेंस को डॉक्यूमेंट करना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के आइटम को ऑडिट करना और इन सब के लिए एक ऑडिट स्ट्रेटजी, प्लानिंग और प्रोग्राम बनाना। इन सब चीज़ों को करने के पीछे हमारा क्रक्स क्या था? एट लास्ट हमें उन सब चीज़ों को करके एक Audit Report इशू करनी थी। तो अब हम पढ़ने वाले हैं इस Audit Report के बारे में कि इसमें क्या चीज़ें शो करनी होती है, कैसे शो करनी होती है, बेसिकली इस Audit Report को लेके ऑडिटर की क्या-क्या ऑब्जेक्टिव होती है। So let's start, let's have an overview. तो जैसा कि मैंने कहा कि ऑडिटर की क्या-क्या ऑब्जेक्टिव होती है एक Audit Report को लेके, हम उस हर एक एक ऑब्जेक्टिव को डिटेल में यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम Audit Report इशू क्यों करते हैं, उस Audit Report में होता क्या है, हम अपनी ओपिनियन फॉर्म करते हैं और रिपोर्ट करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। तो हम ये समझेंगे कि कैसे ओपिनियन फॉर्म करनी है, किस तरीके से ये ओपिनियन शो करनी है। अब ओपिनियन ना दो तरीके की हो सकती है, या तो अनमॉडिफाइड, दैट इज़ तुम्हें लग रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट एकदम true and fair picture present कर रही है, या मॉडिफाइड की मतलब इसमें चेंजेस करने की ज़रूरत है। और अगर मॉडिफाइड ओपिनियन दे रहे हो, चेंजेस करने की ज़रूरत है, तो इस चैप्टर में अब हम पढ़ने वाले हैं कि ये मॉडिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस कैसे करनी है। अब ये मॉडिफाइड ओपिनियन तीन टाइप्स की होती है, तो कौन सी सिचुएशन में कौन सा टाइप हमें शो करना है। तुम्हारी ओपिनियन तो मॉडिफाइड है, मतलब तुम ये मानते हो कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट ट्रू और फेयर पिक्चर प्रेजेंट नहीं करती, बट ये मॉडिफाइड ओपिनियन ना तीन लेवल्स पे शो होती है। इसको लेवल की तरह समझो, क्वालिफाइड मतलब थोड़ी बहुत मिस्टेक, कुछ कुछ चेंजेस करने से चल जाएगा, एडवर्स मतलब इससे थोड़ा सा ज़्यादा, और डिस्क्लेमर मतलब तो समझो पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट ही बर्बाद है। सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे समझो, अभी हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं कि कौन सी सिचुएशन में कौन सी ओपिनियन हमें ड्रॉ करनी होती है। फिर अब ये बताओ एक Audit Report क्या होती है। ये मैंने एक पेपर लिया, उसमें मैंने लिख दिया कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट ट्रू और फेयर पिक्चर प्रेजेंट कर रहा है, या मैंने लिख दिया कि ये सही प्रेजेंट नहीं कर रहा है, मेरी ओपिनियन क्वालिफाइड है, या डिस्क्लेमर दे रही हूँ मैं ओपिनियन की। क्या बस इतने में इसकी एक पेज को मैं रिपोर्ट बोल दूँगी पूरी? नहीं, हम अपने ओपिनियन के साथ Audit Report में कुछ की ऑडिट मैटर्स भी शो करते हैं। अब ये की ऑडिट मैटर्स क्या होते हैं ये हम आगे पढ़ने वाले हैं डिटेल में इस चैप्टर में, जो हमें शो करनी होती है इस Audit Report में। एंड एट लास्ट हम ये पढ़ेंगे जो अभी तक हम पिछले चैप्टर में पढ़ते आ रहे थे ना, गोइंग कंसर्न और सब्सिक्वेंट इवेंट में, कि अगर कोई मिस्टेक है तो उसे हम शो करेंगे एम्फेसिस ऑफ मैटर पैराग्राफ, या किसी भी तरह का डिस्क्लोजर देना है तो एम्फेसिस ऑफ मैटर पैराग्राफ या अदर मैटर पैराग्राफ में। तो ये होते क्या हैं, ई ओ एम क्या चीज़ है।
या अदर मैटर पैराग्राफ क्या चीज़ है, कौन सी ऐसी सिचुएशन, कौन सा ऐसा मैटर है जो इसमें शो करना है, कौन सा ऐसा मैटर है जो यहाँ शो करना है। ये सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं। तो अभी हमने चैप्टर का ओवरव्यू ले लिया है। Let's start with introduction. तो जैसा कि अभी तक के स्टार्ट में जो भी चैप्टर्स हमने पढ़े हैं उसमें हमने ये पढ़ा ही है कि ये मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो प्रिपेयर करेगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और ये करने के लिए मैनेजमेंट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट करता है कि वो अच्छी तरीके से इंटरनल कंट्रोल को मैनेज करके चलेगा जो रिलेटेड होगी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के प्रिपरेशन से, सो दैट हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट फ्री रहे from material misstatement due to fraud और एरर। अब ऑडिट का पर्पस ये होता है कि वो एनहेंस करेगा degree of confidence of intended user. अब ये कैसे? तो हम ये काम करते हैं by the expression of independent reporting. हम चेक करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट और उस पर रिपोर्ट करते हैं कि हाँ ये सही है। इससे जो बाहर वाले होते हैं ना, आउटसाइडर पार्टी जो भी होती है, उसका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लेके। थस एक Audit Report में आप ओपिनियन ड्रॉ करते हो किसी भी एंटिटी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट को लेके, ये मेक श्योर करने को कि जो भी रिकॉर्ड्स उसमें शो किए जा रहे हैं वो ट्रू और फेयर रिप्रेजेंटेशन है या नहीं। अब ये कैसे बताओगे? तो इसके लिए आप चेक करते हो कि क्या जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो in accordance with applicable F R F बना है या नहीं। अब फॉर एग्जांपल मान लो मैनेजमेंट ने एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई जिसमें इन्वेंट्री की वैल्यूएशन के लिए उन्होंने यूज़ किया फीफो। अब फीफो को यूज़ करके जो भी वैल्यू उन्होंने शो की है ना वो एकदम कंप्लीट और एक्यूरेट सही वैल्यू है, उसमें कोई गलती नहीं है। बट जब आप चेक करने जा रहे हो तो उस बिजनेस के एप्लीकेबल एफ आर एफ के हिसाब से ना यहाँ पे एक्चुअली में यूज़ होना चाहिए था लीफो। चाहे उन्होंने फीफो में हर एक स्टेप अच्छे से परफॉर्म किया, हर एक एक वैल्यू बहुत सही से शो की, फिर भी जस्ट बिकॉज उनका एफ आर एफ बोल रहा है कि आपको लीफो यूज़ करना चाहिए तो ये गलत हो जाएगा, यहाँ पे लीफो यूज़ करना था। तो आप ये चेक करते हो कि जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो as per applicable F R F बना है या नहीं। फिर आप ये भी चेक करते हो कि क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंप्लाई करती है हर रेलेवेंट स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट के साथ। अब आप एज पर एफ आर एफ बना रहे हो, सारी चीज़ें सही से कर रहे हो। कुछ कंपनीज ऐसी होती है जिनके ऊपर रिक्वायरमेंट होती है सी एस आर के लिए, एक पर्टिकुलर अमाउंट उनको निकालना होता है, परसेंटेज कुछ होता है हर कंपनी के लिए जो उनको निकाल के रखना होता है सी एस आर। तो आप चेक करो कि क्या वो जो भी स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट है क्या उससे कंप्लाई कर रही है कंपनी, वो फुलफिल कर रही है। अब मेन यूज़र्स कौन होते हैं इस Audit Report के? शेयर होल्डर्स, मेंबर्स या all other stakeholders of the company. अगर बैंक को लोन देना है कंपनी को तो वो पहले Audit Report देखेगी उस कंपनी की। क्यों? क्योंकि वो देख के उनका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा फॉर फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो सबसे पहले हमने क्या ऑब्जेक्टिव पढ़ी थी? Forming an opinion and reporting on financial statements. So let's discuss this objective now.
और जैसा कि हमें पता है ऑडिट में हम कुछ भी काम करते हैं तो उस काम को एक ऐसे डिफाइन करता है, डिनोट करता है, उसके बारे में ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बताता है। So for forming an opinion and reporting on financial statement हम पढ़ने वाले हैं एस ए सात सौ। तो अब आगे कहीं पे भी ये स्टेटमेंट लिखी होगी ना तो मैं उसके बदले वहाँ पे बोलूँगी एस ए सात सौ। आप समझ जाना कि इसके बारे में बात हो रही है। इससे क्या होगा कि आपको ये ऐसे नंबर भी याद हो जाएगा। तो दिस एस ए सेवन हंड्रेड ये डील करता है एक ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी से to form an opinion on the financial statement and also कि किस फॉर्म में क्या कंटेंट में ये रिपोर्ट इशू होगी। दैट इज़ इस रिपोर्ट में क्या क्या कंटेंट होना चाहिए और वो कंटेंट किस तरीके से होना चाहिए as a result of an audit of financial statement. इस एसे का ना मेन फोकस होता है बैलेंस बनाए रखना between the consistency and comparability in audit report and relevance of information. That is जब आप एक Audit Report बनाते हो ना तो आप ये मेक श्योर करते हो कि उसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो कंसिस्टेंट है, कंपेरेबल है ग्लोबल लेवल पे। जब हम चैप्टर वन में ऑडिट की बेनिफिट्स पढ़ रहे थे तो उसमें हमने एक बेनिफिट पढ़ी थी कि ऑडिट से की हुई जो भी रिपोर्ट इशू होती है वो ग्लोबली एक्सेप्टेबल होती है, क्योंकि उसमें एक स्टैंडर्ड यूज़ किया जाता है जो स्टैंडर्ड ग्लोबली एक्सेप्टेबल है। तो सबसे पहले ना हम जो भी Audit Report इशू करते हैं हम उसमें ये मेक श्योर करते हैं कि वो कंसिस्टेंट हो और कंपेरेबल हो ग्लोबल लेवल पे। अब ऐसा करने के लिए आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शो करनी पड़ेगी। तो ऐसा अब क्या करोगे आप Audit Report में, क्या एक एक जो भी एक रुपये भी कंपनी खर्च कर रही है तो क्या आप वो भी शो करने बैठ जाओगे ताकि वो कंपेरेबल हो, ताकि वो कंसिस्टेंट हो, कंप्लीट हो? नहीं, आप रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन शो करते हो ना। तो इन दोनों चीज़ों के बीच बैलेंस बना रहे, ये मेक श्योर करता है S A seven hundred. That is आप इन्फॉर्मेशन भी जो शो कर रहे हो रेलेवेंट है, वो हर एक इन्फॉर्मेशन नहीं शो कर रहे हो, जो यूज़फुल है वही इन्फॉर्मेशन शो कर रहे हो। और ऐसा नहीं है कि आप सारी इन्फॉर्मेशन शो नहीं कर रहे हो तो वो रिपोर्ट ख़राब हो जाए, वो तब भी कंपेरेबल रहे, कंसिस्टेंट रहे। इन दोनों चीज़ के बीच में बैलेंस बना के रखने का मेन पर्पस होता है, मेन एम यही होता है हमारे एस ए सात सौ का। So let's read once. The requirement of this S A are aimed at addressing an appropriate balance between the need for consistency and comparability in auditor reporting globally and need to increase the value of auditor reporting by making the information provided in the auditor's report more relevant to the users. I hope आपको इस लाइन का मतलब अच्छी तरीके से समझ आ गया है। दैट इज़ ये ऐसे प्रमोट करता है consistency in auditors report, but वो साथ में ये भी रिकॉग्नाइज करते चलता है कि क्या नीड है फ्लेक्सिबिलिटी की फॉर इंडिविजुअल जुरिस्डिक्शंस। अब किसी बैंक से और आपको लोन लेना है, वो आपकी Audit Report देख रहा है तो वो Audit Report में क्या इन्फॉर्मेशन देख के वो जज कर पाएगा कि इनको लोन देना है कि नहीं। तो आपने वो सारी इन्फॉर्मेशन शो की, बट वो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन ही शो की, इसका मतलब ये नहीं कि उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है सारी शो कर दी।
और जब एक Audit Report में कंसिस्टेंसी होती है, जब वो प्रिपेयर की गई होती है इन अकॉर्डेंस विद एसए, तो वो प्रमोट करती है credibility in the global market place. That is, किसी फॉरेन इन्वेस्टर को भी किसी इंडियन कंपनी में इन्वेस्ट करना है ना, तो वो Audit Report देख के समझ सकता है कि क्या इसमें इन्वेस्ट करना सही होगा या नहीं। ग्लोबल लेवल पे वो आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ाती है। और इसके पीछे का रीज़न क्या है? क्योंकि हम ये ऑडिट को कंडक्ट करते हैं in accordance with globally recognised standards. ये हेल्प करता है टू प्रमोट यूज़र की एक अंडरस्टैंडिंग और आइडेंटिफाई करना कि कोई भी अगर अनयूजुअल सर्कमस्टांसेस वहाँ पे प्रेजेंट है तो। दैट इज़, आपकी एक Audit Report को देख के कोई भी यूज़र अच्छी तरीके से समझ सकता है आपके बिजनेस को, आपके काम को, और अगर कोई भी अनयूजुअल सर्कमस्टांसेस अगर हो रही हैं तो उसको। अब ये चैप्टर्स पढ़ के ना जब आपको शॉर्ट में रिवीजन करना होता है तो ये जो बॉक्सेस में लिखा होता है ना, ये सब पढ़ के रिवाइज कर लिया करो। तो अभी हमें क्या समझ आया एज पर एस ए 700 क्या ऑब्जेक्टिव होती है। अभी जो ओवरव्यू में हमने ऑब्जेक्टिव पढ़ी वो चैप्टर के हिसाब से थी। अब एक ऐसे, एक पर्टिकुलर ऐसे के हिसाब से क्या ऑब्जेक्टिव है कि ऑडिटर फॉर्म करे ओपिनियन ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बेस्ड होगा उसके इवेल्युएशन पे, और उसको लेके वो कंक्लूजन ड्रॉ करे जो भी ऑडिट एविडेंस उसने ऑब्टेन किया है उसकी यूज़ से, और क्लियरली एक्सप्रेस करे कि उसकी क्या ओपिनियन है एक रिटन रिपोर्ट में। Audit Report आप ना ओरली नहीं दे सकते, आप वैसे जाके बस मीटिंग में बोल दिए आपकी हाँ मुझे लगता है ये बहुत सही है, ऐसा है वैसा है, इसमें ये ये की ऑडिट मैटर्स है, ख़त्म। आपको रिटन रिपोर्ट इशू करनी होती है। और जैसा कि इस ऐसे में हमने ऑब्जेक्टिव पढ़ी कि आपकी ऑब्जेक्टिव ये है कि आपको क्लियरली अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करना है थ्रू अ रिटन रिपोर्ट, और इस ओपिनियन को फॉर्म करने के लिए ऑडिटर को क्या करना पड़ता है, ऑब्टेन करना पड़ता है रिजनेबल अश्योरेंस, जो हमने ऑलरेडी चैप्टर 1 में पढ़ा है। ऑडिटर को फॉर्म करना होता है अपना ओपिनियन कि क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर हुई है हर मटेरियल रेस्पेक्ट में in accordance with applicable F R F. और इस ओपिनियन को बनाने के लिए ऑडिटर को ये कंक्लूड करना पड़ता है कि क्या ऑडिटर ने ऑब्टेन की है reasonable assurance about financial statement की, क्या वो फ्री है फ्रॉम मटेरियल मिसस्टेटमेंट। दैट इज़, इस चीज़ को लेके क्या आपको रिजनेबल अश्योरेंस मिली है, आप ये चेक करते हो। अगर मिली है तो फिर आप उसके बेसिस पे अपनी ओपिनियन फॉर्म करते हो। अब आप ये कैसे इंश्योर करोगे कि आपको रिजनेबल अश्योरेंस मिली है या नहीं? इसके लिए आप चेक करोगे कि क्या आप ऐसे ए ई ऑब्टेन कर पाए हो, दैट इज़ जितने भी ऑडिट एविडेंस है वो सफिशिएंट और अप्रोप्रिएट हैं, क्या कोई अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट एग्जिस्ट करती है, और अगर एग्जिस्ट करती है तो क्या वो मटेरियल है इंडिविजुअली या एग्रीगेट में, और फिर इनका इवेल्युएशन। इन तीनों चीज़ों को करके आप एक कंक्लूजन में आते हो कि क्या आपने रिजनेबल अश्योरेंस ऑब्टेन की है या नहीं, फिर उसके बेसिस पे आप अपना ओपिनियन फॉर्म करते हो। तो इन दो चीज़ों के बारे में तो हमें अच्छे से पता है क्योंकि हमने स्पेसिफिकली कुछ चैप्टर्स पढ़े हैं जिसमें इनके बारे में डिटेल में डिस्कस किया गया है। नाउ इवेल्युएशन, Evaluation by the auditor. एक ऑडिटर को ये इवेल्युएट करना होता है कि क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर की गई है in accordance with requirements of applicable F R F, जिसके लिए वो कंसीडर करता है कुछ qualitative aspects of entities accounting practice including indicators of possible bias in management's judgement. अब ये qualitative aspects of entities accounting process क्या होती हैं? अब ऑब्वियस सी बात है, एज आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैनेजमेंट प्रिपेयर कर रही है तो उसमें जो भी अमाउंट, जो भी डिस्क्लोजर दिया गया है वो मैनेजमेंट के जजमेंट के हिसाब से दिया हुआ है। अब उसमें जजमेंट्स कुछ ऐसे होते हैं जो क्वालिटेटिव भी होते हैं। इन qualitative aspects of accounting practices के बारे में बात करता है एस ए टू सिक्सटी। जब क्वालिटेटिव एस्पेक्ट की चेकिंग हो रही हो ना, जब आप क्वालिटेटिव एस्पेक्ट को कंसिडर कर रहे हो तो you as an auditor may become aware of possible bias in management's judgement. For example qualitative aspect में आप क्या समझ सकते हो? जैसे समझो मैनेजमेंट अपनी इंटरनल कंट्रोल की असेसमेंट कर रही है कि क्या ये इफेक्टिव है या नहीं। हो सकता है इसमें कोई लूप होल हो या इफेक्टिव ना हो, बट जस्ट बिकॉज मैनेजमेंट को अपनी खामियां नहीं दिखानी है, अपना नाम ख़राब नहीं करना है मार्केट में, वो बोल देगी कि हमारी तो इंटरनल कंट्रोल बहुत ज़्यादा ही इफेक्टिव है। इसलिए हम जब भी कंसिडर करते हैं ना कोई क्वालिटेटिव एस्पेक्ट को, तो हमें बहुत ज़्यादा अवेयर रहना होता है of possible bias in management judgement. Management bias होके रिपोर्ट इशू कर सकती है, बायस होके फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना सकती है। तो इस चीज़ को लेके ना ऑडिटर को यहाँ पे ये कंक्लूड करना होता है कि जो भी क्यूमुलेटिव अफेक्ट पड़ेगा इसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, क्या वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को मटेरियली मिसस्टेटेड बता देगा। अब क्या चीज़ का cumulative effect? Lack of neutrality, that is bias होके कुछ भी डिसीजन लिया, बायस्ड होके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बोल दिया कि हमारे इंटरनल कंट्रोल बहुत इफेक्टिव है, ये एक प्रॉब्लम, और एक कोई भी अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट दिख रही है। अब इन दोनों को मिला के जब इनका क्यूमुलेटिव अफेक्ट देखोगे ना, तो आपको ये पता चलेगा कि ये जो क्यूमुलेटिव अफेक्ट पड़ रहा है ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट को as a whole materially misstate कर दे रहा है। तो आपको यही चेक करना है कि क्या इन दोनों का क्यूमुलेटिव अफेक्ट मटेरियली मिसस्टेट करेगा, और फिर उसके बेसिस पे आपको कंक्लूजन देना है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि मैनेजमेंट यहाँ पे न्यूट्रल होके काम नहीं कर रही है? Indicators of lack of neutrality include the following. आपने ऑडिट करते वक्त ना आपकी नज़र में जो मिस स्टेटमेंट आई थी, आपने सारी मिस स्टेटमेंट मैनेजमेंट को बता दी, बट मैनेजमेंट ने कुछ सिलेक्टिव करेक्शंस ही करी। जितनी मिस स्टेटमेंट आपने दिखाई है ना, सब करेक्ट नहीं की गई, कुछ सिलेक्टेड मैटर्स को ही करेक्ट किया गया। अब मान लो तुमने दिखाई दो तरह की मिस स्टेटमेंट, एक तरफ हुआ कि परचेज ज़्यादा शो कर दिया है, एक तरफ हुआ सेल्स ज़्यादा शो कर दिया है, ठीक है। अब अगर मैं परचेज ज़्यादा शो कर दिया है मैंने, अब मैं परचेज़ को कम कर दूँगी, तो इससे क्या हो रहा है, इसको नंबर्स के टर्म्स में समझो, मैं सौ रुपये का सामान खरीद रही हूँ और सौ रुपये का बेच रही हूँ, मैंने ये शो किया है, बट एक्चुअल में सामान परचेज़ हुआ है पचास रुपये का। अब तुम पचास का सामान खरीद के सौ में बेच रहे हो, मतलब तुम पचास के प्रॉफिट में हो।
तो ये इस, अगर इस मिस्टेक को अगर मैनेजमेंट ने सही किया तो इसकी वजह से उनकी रिपोर्टेड अर्निंग्स जो है वो बढ़ गई। तो मैनेजमेंट ने ना इसको तो सही कर दिया। अब इसका जस्ट अपोजिट कंसीडर करो कि तुमने परचेज और सेल्स दोनों हंड्रेड शो किए, जिसमें से परचेज तो एकदम करेक्ट है बट सेल्स जो है ना आपने ज़्यादा शो कर दी। आपने सामान तो हंड्रेड का ख़रीदा था बट जब आप सेल करने गए आपका सेल सिर्फ पचास रुपये का हुआ, मतलब आपने खर्चा ज़्यादा किया, आपने अर्न कम किया। तो इस साल आपकी रिपोर्टेड अर्निंग क्या डिक्रीज़ हो जाएगी। अभी तो आप, आप अर्निंग शो कर रहे थे सौ रुपये, आप सेल्स शो कर रहे थे सौ रुपये, अब आपको ये शो करना पड़ रहा है पचास रुपये। तो मैनेजमेंट ने ना सेल्स में कोई चेंज ही नहीं किया, बस परचेज में चेंज कर दिया। जब इस तरफ की सिलेक्टिव करेक्शन आपको देखने को मिलती है तो आप समझ जाओ कि मैनेजमेंट यहाँ पे बायस होके काम कर रही है, या possible management bias in the making of accounting estimates. अगर हमें ये दो चीज़ें देखने को मिल रही है मतलब हमें ये समझ जाना चाहिए कि मैनेजमेंट यहाँ पे बायस है, वो न्यूट्रल होके काम नहीं कर रही है। अच्छा, जो ये मेकिंग ऑफ अकाउंटिंग एस्टिमेट्स है ना, सबसे पहला तो इससे रिलेटेड जो भी पॉसिबल मैनेजमेंट बायसनेस होती है उसे एड्रेस करता है एस ए फाइव फोर्टी, जो ये बताता है कि तुम एक इंडिविजुअल एस्टिमेट को बैठ बैठ के चेक नहीं करोगे, अरे इसमें बायसनेस है, दस एस्टिमेट है किसी एक में बायसनेस है तो तुम वो चेक कर रहे हो, नहीं, आपको चेक करना है financial statement as a whole में। क्या financial statement as a whole में किसी भी तरह की अकाउंटिंग एस्टिमेट में बायसनेस देखने को मिल रही है। I hope you all are clear with this. अगर कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। तो बेसिकली तो इवेल्युएशन के नाम पे हम क्या चेक करते हैं, qualitative aspects of entities accounting practice और including indicators of possible bias in management judgement. But इसके अलावा कुछ स्पेसिफिक इवेल्युएशंस होते हैं बाय द ऑडिटर। ऑडिटर ये इवेल्युएट करेगा कि क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट एडिक्वेटली डिस्क्लोज कर रही है सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग पॉलिसीज़ को जो भी उन्होंने सिलेक्ट और अप्लाई किया है। अब आपने इन्वेंट्री का मेरे को अमाउंट शो कर दिया वन करोड़, मेरे को ये पता कैसे चलेगा कि ये फीफो से कैलकुलेट हुई है कि लीफो से, ये आप डिस्क्लोज करोगे अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे। तो ऑडिटर ये चेक करता है कि क्या डिस्क्लोजर दिया गया है about significant policies, accounting policies जो सिलेक्ट की गई है और अप्लाई की गई है। फिर इस बारे में भी डिस्क्लोजर दो कि जो अकाउंटिंग पॉलिसी आपने सिलेक्ट और अप्लाई की है क्या वो कंसिस्टेंट है with applicable F R F. वही जो हमने एग्जांपल समझा था ना, एफ आर एफ के अकॉर्डिंग लीफो लगना चाहिए पर आपने लगा दिया है फीफो। जो भी अकाउंटिंग एस्टिमेट्स आपने बनाए हैं वो रिजनेबल है। अब आपको डेटर्स हर साल के देख के समझ आ रहे हैं कि हर साल हमें ना at least ten percent of debtor का तो अमाउंट नहीं मिल रहा है, बैड डेप्ट में जा रहा है। तो आप प्रोविज़न इस बार बनाओगे तो आप टेन परसेंट अमाउंट का बनाओगे, ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे इस बार आपका मन किया आपने थर्टी परसेंट पे बना दिया। सो जो भी अकाउंटिंग एस्टिमेट्स आप बना रहे हैं वो रिजनेबल है, आप ये एवेल्यूएट करोगे। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो भी इंफॉर्मेशन प्रेजेंट की गई है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे वो रेलेवेंट है, रिलायबल है, कंपेरेबल है एंड अंडरस्टैंडेबल है।
फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एडिक्वेट डिस्क्लोजर दिए गए हैं ऐसे मटेरियल ट्रांजैक्शन और इवेंट्स का जो एनेबल करता है एक इंटेंडेड यूज़र को ये समझने में कि इन मटेरियल ट्रांजैक्शन और इवेंट्स का क्या अफेक्ट होगा on the information conveyed in the financial statements. जैसे आप देखना फॉर एग्जांपल अडानी ग्रुप है, उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट डिस्क्लोज होगी तो उसमें सारे मैटर्स शो होंगे। अब उनकी रिपोर्ट में ना फॉर एग्जांपल सौ करोड़ का प्रॉफिट दिख रहा है और उस प्रॉफिट में ना approx fifty to sixty crore profit इस वजह से क्योंकि इस साल अडानी ग्रुप ने कोई एक प्रोजेक्ट एक्सेप्ट किया है, उनको एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिला है, तो वो कोई एक मटेरियल ट्रांजैक्शन और इवेंट हुआ ना जिसकी वजह से ये अफेक्ट आया फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। तो ये ऐसी कोई भी मटेरियल ट्रांजैक्शन और इवेंट है तो वो भी हमें अलग से डिस्क्लोज करने हैं। तो आपको एज ऑडिटर ये चेक करना है कि ये डिस्क्लोजर किया गया है या नहीं। The terminologies used in financial statement including the title of each financial statement is appropriate. आप ये चेक करोगे कि जो भी टाइटल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में यूज़ किया गया है वो अप्रोप्रिएट है या नहीं। अब आपको बैलेंस शीट में बिल्डिंग शो करनी है, आप बिल्डिंग ना लिख के हाउस लिख रहे हो, ये कहीं से भी लॉजिकल या कोई टर्मिनोलॉजी है जो अप्रोप्रिएट है? नहीं। तो जो भी चीज़ बैलेंस शीट में शो की गई है वो अप्रोप्रिएट है, हम ये चेक करेंगे। तो ये कुछ स्पेसिफिक इवेल्युएशंस हैं जो ऑडिटर को करने होते हैं before expressing an opinion. Further जब आपने ये एश्योर कर लिया, ये चेक कर लिया कि जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो प्रिपेयर हुआ है in accordance with applicable F R F, that is जो भी अभी हमने ऊपर पैरा वन पॉइंट थ्री और वन पॉइंट फोर में पढ़, यहाँ हमने पढ़ा था क्वालिटेटिव एस्पेक्ट और मैनेजमेंट की बायसनेस को लेके, और इसमें कुछ स्पेसिफिक इवेल्युएशन पढ़े थे। अब ये सब करके आपको इतना तो समझ आ गया है कि चलो ये प्रिपेयर हुआ है इन अकॉर्डेंस विद फ्रेमवर्क। अब इसके बाद आप ये इवेल्युएट करोगे कि क्या जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में प्रेजेंटेशन की गई है वो फेयर है, दैट इज़ क्या ओवरऑल प्रेजेंटेशन दी गई है, हर चीज़ प्रेजेंट की गई है, किस स्ट्रक्चर में प्रेजेंट की गई है, किस कंटेंट में प्रेजेंट की गई है, और अगर सारी चीज़ें प्रेजेंट की गई है तो क्या इस मैनर में प्रेजेंट की गई है जो अचीव करेगा फेयर प्रेजेंटेशन। अब आप बिल्डिंग को लाइबिलिटी साइड शो कर रहे हो, आपने बिल्डिंग ओवरऑल प्रेजेंटेशन दी है, बिल्डिंग की अमाउंट भी सही शो की है, बट आपने बिल्डिंग शो कर दी है लाइबिलिटी साइड, क्या ये सही होगा? नहीं। अच्छा, ये मैंने एकदम ऐसा फालतू सा एग्जाम्पल दिया है ना जिससे आपको समझ में आए, ऐसी गलतियाँ नहीं होती है। अब गलतियाँ कैसी होगी, इंटरेस्ट है, कोई इंटरेस्ट आप पे कर रहे हो बट आपने उसको शो कर दिया पी एन एल में क्रेडिट साइड, तो इस तरीके से आपने ओवरऑल प्रेजेंटेशन तो दी, इंटरेस्ट का अमाउंट सही तो शो किया, बट उसे प्रेजेंट गलत तरीके से कर दिया, वो फेयर प्रेजेंटेशन नहीं कहलाएगी। जैसे कोई एक्सपेंस है वो पी एन एल में जाना चाहिए था बट आपने उसको कैपिटलाइज कर दिया। In short at last auditor को ये इवेल्युएट करना होता है कि क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट एडिक्वेटली रिफर करती है या डिस्क्राइब करती है एक एप्लीकेबल एफ आर एफ को।
So let's have overview of specific evaluations by the auditor. ये चेक करो कि जो भी अकाउंटिंग पॉलिसी सिलेक्ट और अप्लाई की गई है, क्या वो एडिक्वेटली डिस्क्लोज की गई है। फिर क्या वो अकाउंटिंग पॉलिसीज कंसिस्टेंट है विद एप्लीकेबल एफ आर एफ। जो एस्टिमेट्स किए गए हैं वो रिजनेबल है। जो इन्फॉर्मेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दी हुई है क्या वो क्या वो रेलेवेंट, रिलायबल, कंपेरेबल और अंडरस्टैंडेबल है। अगर कोई भी मटेरियल ट्रांजैक्शन और इवेंट्स है और उसका कोई अफेक्ट पड़ रहा है हमारी उन इन्फॉर्मेशन में जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दी हुई है, तो क्या उसके लिए डिस्क्लोजर दिया है। जो भी टर्मिनोलॉजीज फाइनेंशियल स्टेटमेंट में यूज़ हुई है वो अप्रोप्रिएट है। डेफिनेशंस। तो अच्छी तरह से हर एक चीज़ को समझने के लिए हमें कुछ फॉलोइंग टर्म्स को समझना होगा। अब General Purpose Financial Statement क्या होती है? वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो प्रिपेयर की गई है in accordance with general purpose framework. Now what is this general purpose framework? General purpose, a financial reporting framework designed to meet the common financial information needs of a wide range of users. The financial reporting framework may be a fair presentation framework or a compliance framework. देखो, जो नॉर्मली हम एफ आर एफ पढ़ते हैं ना, ये हो सकता है हर एक काइंड ऑफ बिजनेस इंडस्ट्री के लिए डिफर करे, बट General Purpose Framework एक ऐसा फ्रेमवर्क है जो बनाया गया है to meet the common financial information needs of a wide range of users. मान लो जब कभी ऐसा हो तुम्हारी एफ आर एफ, अ, किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को एक वे में शो करने बोल रही है, जैसे समझ लो इन्वेंट्री के वैल्यूएशन में ना एफ आर एफ बोल रही है कि तुम लीफो यूज़ करो क्योंकि तुम्हारे बिजनेस में लीफो ही अच्छा होगा, बट तुम यूज़ करना चाह रहे हो फीफो। क्यों? क्योंकि तुम्हारा बिजनेस जिस तरीके से ऑपरेट कर रहा है ना, उससे तुम्हें ये समझ आ रहा है कि तुम जो पहले सामान ला रहे हो उसे ही पहले बेच रहे हो। अब जस्ट बिकॉज यू नो कि तुम काम फीफो की तरह कर रहे हो, बट फिर भी जस्ट बिकॉज तुम्हारा एफ आर एफ बोल रहा है कि तुम लीफो यूज़ करो, क्या तुम लीफो यूज़ करोगे? नहीं। यहाँ पे हम देखते हैं फिर हमारा जनरल पर्पस फ्रेमवर्क क्या कहना चाह रहा है इस पर्टिकुलर चीज़ को लेके। हमारे कोर्स में हम अभी के लिए जनरल पर्पस फ्रेमवर्क क्या होता है उसका एक ओवरव्यू लेने वाले हैं, उसकी डेफिनेशन, उसकी मीनिंग समझने वाले हैं। बाकी फाइनल में इसे आप डिटेल में पढ़ने वाले हो। अब ये फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क क्या हो सकता है? एक फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क या कंप्लायंस फ्रेमवर्क। अब तुम कौन सी फ्रेमवर्क को या किस फ्रेमवर्क के बेसिस पे किए गए काम को फेयर प्रेजेंटेशन फ्रेमवर्क बोलोगे? The term fair presentation framework is used to refer to a financial reporting framework that requires compliance with the requirements of the framework and इस लाइन का मतलब है जब तुम अपनी, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर कर रहे हो, that time you, you are making this sure कि तुम जो ये फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क है जो उस पर एप्लीकेबल है उसे तो कंप्लाई कर रहे हो, उसके साथ कंप्लाई कर रहे हो, साथ में ये भी एक्नॉलेज कर रहे हो कि एक्सप्लिसिटली या इम्प्लिसिटली इस फेयर प्रेजेंटेशन को अचीव करने के लिए ये नेसेसरी है कि मैनेजमेंट कुछ particular disclosures beyond the specifically required by framework को भी डिस्क्लोज करे। दैट इज़ फॉर एग्जांपल, तुम्हारी फ्रेमवर्क बोल रही थी कि लीफो यूज़ करो, तुमने लीफो यूज़ कर ली। अब उसके बाद एक नॉर्मल एफ आर एफ बोलती है कि तुम ये डिस्क्लोजर दो कि तुमने लीफो यूज़ की है। अब जस्ट बिकॉज जैसा हमने पहले अभी एग्जांपल देखा था ना, हो सकता है तुम्हारा बिजनेस जैसे काम कर रहा है ना उसमें फीफो ज़्यादा सही हो, but just because framework LIFO बोल रही है तुम लीफो यूज़ कर रहे हो। अब ये करके ना तुमने अपनी जो नॉर्मल एफ आर एफ होती है उसके साथ कंप्लाई किया, ये परफॉर्म करके और इसके बारे में एक डिस्क्लोजर देके। अब वही जस्ट बिकॉज यू नो कि तुम एक्चुअल में तो फीफो की तरह काम करते हो, तुम्हें यूज़ फीफो करना चाहिए था, इसलिए तुम एक एक्स्ट्रा साथ में ना एक एडिशनल डिस्क्लोजर दे देते हो इस बारे में कि हमें ये यूज़ करना था बट हमने कुछ ऐसा यूज़ कर लिया है, या हम हमारे बिजनेस में हम फीफो की तरह रन करते हैं। अब क्या तुम्हारी जो नॉर्मल एफ आर एफ है उसके बेसिस पे ये वाली डिस्क्लोजर देनी कंपलसरी थी क्या? नहीं थी, बट फिर भी तुमने दी ताकि जो प्रेजेंटेशन है ना वो फेयर हो। दैट इज़ जो वैल्यूएशन तुम शो कर रहे हो वो तुम्हारी एफ आर एफ के साथ कंप्लाई करे और साथ में यूज़र को कोई कन्फ्यूजन ना हो, उन तक कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना पहुँचे, इसलिए तुमने एक साथ में एडिशनल डिस्क्लोजर भी दे दी। सो यहाँ पे वही लिखा है कि the term fair presentation framework is used to refer to a financial reporting framework that requires compliance with the requirement of the framework. F R F के साथ भी कंप्लाई करो एंड ये भी एक्नॉलेज करो कि एक्सप्लिसिटली या इम्प्लिसिटली अगर फेयर प्रेजेंटेशन के लिए किसी भी तरह की disclosure beyond those specifically required by the framework अगर नेसेसरी है तो तुम वो डिस्क्लोजर भी प्रेजेंट कर रहे हो। और ये तो हो गया एडिशनल डिस्क्लोजर देने की बात। अब कोई सिचुएशन ऐसी हो सकती है ना जहाँ पे तुम एफ आर एफ की किसी रिक्वायरमेंट से डिपार्ट करना ज़रूरी समझते हो। जैसे कि अभी हमने लिया था इन्वेंट्री का एग्जांपल, आप लेते हैं एसेट का एग्जांपल। अब आपको ये तो पता होगा, अकाउंटिंग पढ़ रहे हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ रहे हो, तो कुछ ऐसी हमारी एसेट ले लो, इंटेंजिबल एसेट ले लो, जिसको एक पॉइंट तक हम एज अ एक्सपेंस शो करते हैं, तो एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद हम उसे कैपिटलाइज करते हैं। अब हो सकता है आपके पास कोई ऐसा एसेट है जिसको ना एफ आर एफ अलाउ नहीं कर रही है टू कैपिटलाइज, बट आपको एक्चुअल में पता है कि इस पर अब हमें और कोई रिसर्च डेवलपमेंट नहीं करनी है, किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं करना है, ये हमारा रेडी एसेट है, हम इसे अपनी बिजनेस में यूज़ करने वाले हैं एज अ एसेट। यहाँ पे अब एंटर करेगा जनरल पर्पस फ्रेमवर्क। अब तुम जाके देखोगे कि जनरल पर्पस फ्रेमवर्क के हिसाब से क्या है एसेट की डेफिनेशन। अगर तुम्हारे पास जिस कंडीशन में ये एसेट रखी है वो कंडीशन इस जनरल पर्पस फ्रेमवर्क के दी हुई डेफिनेशन के साथ मीट करती है ना, तो फिर तुम उसे कैपिटलाइज करोगे। दैट इज़ जो तुम्हारी F R F actual F R F बोल रही है उससे डिपार्ट कर दोगे, उसे छोड़ के आप कुछ और करोगे। इसलिए बोला है acknowledges explicitly that it may be necessary for management to depart from a requirement of the framework to achieve fair presentation of the financial statements. Such departures are expected to be necessary only in extremely rare circumstances. ये बहुत रेयरली होगा, बहुत ही अलग सिचुएशन में होगा। अब ऑब्वियस सी बात है ना, जिसने आपके लिए एफ आर एफ बनाई है, जनरल पर्पस फाइनेंशियल रिपोर्टिंग बनाई है, कुछ सोच के ही बनाई होगी। अब ऐसा तो नहीं है पता चल रहा है बस तुम्हारा मन हो रहा है नहीं नहीं हम एफ आर एफ के हिसाब से काम नहीं करेंगे तो हम ये उठा ले रहे हैं। नहीं, जब तुम एक्सट्रीमली रेयर सर्कमस्टांसेस में तुम बिलीव करते हो, तुम्हें पता है कि तुम्हारे बिजनेस में वो पर्टिकुलर आइटम जैसा यूज़ हो रहा है वो कैपिटलाइज होना चाहिए, बट जस्ट बिकॉज तुमको लग रहा है तुम डायरेक्ट जाके उस चीज़ को कैपिटलाइज नहीं कर दोगे। पहले you will go and read this, फिर यहाँ पे जो डेफिनेशन दी है और तुम्हारे पास जिस कंडीशन में सामान रखा है उन दोनों को मैच करोगे, अगर वो सेटिस्फाई हो रहे हैं तभी आप उसको कैपिटलाइज करोगे। I hope you all are clear with this, but in case कोई भी डाउट हो you can ask. Telegram link, Insta link, हर एक चीज़ की लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, you can join the group. तो देखो, या तो तुम्हारी प्रेजेंटेशन फेयर हो सकती है या कंप्लायंस हो सकती है। मतलब कंप्लायंस फ्रेमवर्क में तुम एफ आर एफ के साथ कंप्लाई करते हो, अभी ऊपर जो दो पॉइंट हमने एक्नॉलेज के पढ़े उसे कंसीडर ही नहीं करते हो। तो या तो तुम पूरी तरह से अपनी एफ आर एफ से कंप्लाई करते हुए एक प्रेजेंटेशन बनाओ, एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओ, या तो फेयर प्रेजेंटेशन करो जिसमें तुम एफ आर एफ को तो देखो ही, साथ में कुछ दो चीज़ों को भी एक्सप्लिसिटली या इम्प्लिसिटली एक्नॉलेज करते चलो। And here we are done with our second point. Our third point is unmodified opinion. ये वो ओपिनियन है जहाँ पे ऑडिटर एक्सप्रेस करता है कि उसे ये लग रहा है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो हर मटेरियल रेस्पेक्ट में in accordance with applicable F R F बनी है। दैट इज़ उसमें किसी भी तरह की कोई भी मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए unmodified opinion. Form of opinion, जैसा कि हमें पता है तुम्हारी ओपिनियन दो ही तरीके की हो सकती है, या तो अनमॉडिफाइड की फाइनेंशियल स्टेटमेंट बहुत सही है, ट्रू और फेयर पिक्चर प्रेजेंट कर रहा है, या अनमॉडिफाइड या मॉडिफाइड कि ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है इसमें मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है, चेंजेस की ज़रूरत है। तो अनमॉडिफाइड हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, वो ओपिनियन जहाँ पे तुम्हें ये लगता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट हर मटेरियल रेस्पेक्ट में in accordance with applicable F R F बनी है। अब हम मॉडिफाइड ओपिनियन कब देते हैं? दो सिचुएशंस में, या तो जब आपको जो ऑडिट एविडेंसेस मिल रहे हैं ना उसके बेसिस पे आपको ये लग रहा है कि आपकी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो एज अ होल फ्री नहीं है मटेरियल मिसस्टेटमेंट से, मतलब उसमें गलतियां हैं, अब गलतियाँ हैं तभी तो बोल रहे हो ना कि मॉडिफाई करो, चेंजेस करो, इन गलतियों को सुधारो। या तुम्हारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ऐसी इन्फॉर्मेशन है जिसके रिगार्डिंग तुम सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस इकट्ठे ही नहीं कर पा रहे हो। अब जैसे डेटर की बात ले लो, डेटर के लिए तुम्हें डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन लेनी थी, मैनेजमेंट ने मना कर दी। फिर तुमने कहा चलो इनसे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो दिखाओ, अब मैनेजमेंट उसमें भी मना कर रही है। क्यों मना कर रही है? पक्का कोई मिस्टेक होगी, कुछ तो प्रॉब्लम होगी। तो ऐसी सिचुएशन जहाँ पे तुम ऑब्टेन नहीं कर पा रहे हो सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस, जिसके बेसिस पे ये कंक्लूड कर पाओ कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिस स्टेटमेंट से फ्री है या नहीं, उस सिचुएशन में भी हम मॉडिफाइड ओपिनियन इशू करते हैं in accordance with S A सात सौ पाँच। Auditors report, as we all know कि एक ऑडिटर की रिपोर्ट राइटिंग में होनी चाहिए, ओरल नहीं होनी चाहिए। SA 700 requires the use of specific headings which are intended to assist in making auditor's report more recognizable where audit is conducted in accordance with the relevant standards on auditing. जब आप Audit Report बनाते हो तो आपको ऐसे 700 गाइड करता है कि आपको किन किन हेडिंग्स को तो इंक्लूड करना ही है, या क्या स्पेसिफिक ऐसी हेडिंग्स है जो आपको अगर इंक्लूड कर रहे हो तो वो असिस्ट करेगी एक Audit Report को रिकॉग्नाइजेबल बनाने में। तो जब अभी हम ये हेडिंग्स पढ़ेंगे ना, आपको समझ में आ जाएगा कि ऐसा क्यों लिखा है। Auditor's report for audit conducted in accordance with standards on auditing. क्या क्या हेडिंग? सबसे पहले तो टाइटल। अब तुम एग्ज़ाम देने गए हो, क्वेश्चन पेपर आया है, तुम्हें क्या पता C S C S C M A किसी का भी गलती से किसी और का पेपर आ गया। पेपर में टाइटल होना चाहिए किसके लिए पेपर है। तुमने देखा होगा तो क्वेश्चन पेपर हो या आंसर शीट हो, वहाँ पे मेंशन रहता है CA INTERmediate. या ये भी छोड़ो, तुम एक कंपनी के पास जा रहे हो, तुम्हें वहाँ की Audit Report देखनी है। अब कोई भी डॉक्यूमेंट उठा के वो तुम्हें पांच डॉक्यूमेंट्स दे दे, तुम क्या पढ़ पढ़ के समझोगे कि कौन सी एक्चुअल में Audit Report है? नहीं, लिखी होती है उसमें Audit Report. तो सबसे पहली चीज़, कोई भी डॉक्यूमेंट हो, टाइटल। अब टाइटल के बाद एड्रेसी, किसको ये Audit Report दी जा रही है, किसे सबमिट की जा रही है। जैसे फॉर एग्जांपल कंपनी के केस में किसे दोगे, शेयर होल्डर्स को दोगे, टी सी डब्ल्यू जी को दोगे। तो अब कौन वहाँ पे आपने जब एंगेजमेंट साइन की थी तब आपने क्या उनसे डिस्कस किया, कौन सी टर्म्स पे साइन किया था कि किसे आपको ये अपनी Audit Report देनी है, कौन आपकी इस Audit Report में आपके अलावा कौन कंपनी का कौन मेंबर साइन करेगा। तो अब पहले आप टाइटल बताओगे कि हाँ ये Audit Report है, फिर आपने किसको दी है, मान लो टी सी डब्ल्यू जी को दी है तो आप ये मेंशन करोगे। Then आप बताएंगे कि आपकी ओपिनियन क्या है, अनमॉडिफाइड है या मॉडिफाइड है। फिर ये जो भी ओपिनियन दी है कुछ बेसिस तो होगा, कुछ रीज़न से दी होगी, तो बेसिस फॉर ओपिनियन। अब बेसिस फॉर ओपिनियन में हम क्या बताते हैं कि हमने जो भी स्टैंडर्ड्स है उनको फॉलो करते हुए ऑडिट परफॉर्म की है और उसके बेसिस पे जो भी ऑडिट एविडेंस हमें मिला है उसके कंक्लूजन, उसके इवेल्युएशन के बेसिस पे हम बता रहे हैं कि हमारा ये पर्टिकुलर ओपिनियन है। अब ये तो बात हो गई Audit Report है, इसका टाइटल, किसको दे रहे हो, क्या ओपिनियन बना रहे हो, किस बेसिस पे बना रहे हो। अब क्या कंपनी में गोइंग कंसर्न अप्रोप्रिएट है, आपको लग रहा है कंपनी आगे अपना काम को कैरी आउट कर सकती है, परफॉर्म कर सकती है, कल को जाके कंपनी बंद तो नहीं हो जाएगी। फिर जो भी की ऑडिट मैटर्स हैं उन्हें मेंशन करो, वो दिखाओ। अब की ऑडिट मैटर्स क्या होते हैं ये हम अभी यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। उसके बाद कुछ अदर इन्फॉर्मेशन है जो आपका एस एस जो आपका एस ए सेवन हंड्रेड आपको बोलता है शो करने, वो अदर इन्फॉर्मेशन शो करोगे। फिर आप बताओगे responsibilities for the financial statement, management की क्या है, ऑडिटर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, location of the description of the auditor's responsibility, other reporting responsibilities क्या है। And after all this at last as audit report auditor issue करता है तो उसमें ऑडिटर का साइन होगा, प्लेस ऑफ सिग्नेचर। अब मान लो कल को मैं आके बोल रही हूँ कि मैंने किसी भी एक्स वाई जेड फर्म से ऑडिट कराई है, मान लो किसी भी एक बिग फोर फर्म को कंसिडर कर लो, फॉर एग्जांपल के पी एम जी। अब मैंने बस लिख दिया कि मेरी फर्म जो है, मेरी जो बिजनेस है, कंपनी है, वो के पी एम जी से ऑडिट हुई है। कल को किसी को सी ए से कंसल्ट करना होगा हमारे, कैसे करेगा? क्या के पी एम जी का वेबसाइट खोल के बैठ जाएगा? मान लो सी ए एक्स लिखा है तो वो सी ए एक्स खोजते बैठे रहेगा कौन सी फर्म में कहाँ है। नहीं, आपको कहाँ पे आपका किसने सिग्नेचर की है, कौन से फर्म में बैठ के कौन सी सिटी में सिग्नेचर हुई है, आपको ये मेंशन करना है। अब के पी एम जी तो इंडिया में कितनी जगह पे है, Bangalore, Pune and many more places. तो आप साइन करोगे, साइन के साथ कौन सी प्लेस में ये साइन हुई है आप ये मेंशन करोगे, फिर कौन सी डेट पे ये Audit Report साइन हुई है ये भी मेंशन करोगे। अभी आगे हमें इन सारे पॉइंट्स को डिटेल में समझना है, जिसमें से कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिसमें समझना तो कुछ है ही नहीं, बस आपको पढ़ना है। अगर एग्जाम में आया तो आप लिख पाओ इसलिए। सबसे पहले हमने पढ़ा था टाइटल। एक Audit Report में टाइटल होना चाहिए जो क्लियरली इंडिकेट करे कि ये रिपोर्ट है एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर की। फॉर एग्जांपल आपके Audit Report की स्टार्ट होनी चाहिए इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट इस हेडिंग के साथ। Then addressee, audit report address होनी चाहिए as appropriate based on the circumstances of the engagement. अब ये सर्कमस्टांसेस ऑफ द एंगेजमेंट क्यों बोल रहा हूँ? एक कंपनी में बहुत लोग होते हैं, हो सकता है आप ये डिसाइड करो कि हम शेयर होल्डर्स को रिपोर्ट इशू करेंगे, या वो बोल रहे हैं कि नहीं हम नहीं कर सकते, चाहे हम बिजी होंगे, आप टी सी डब्ल्यू जी से बात कर लो या आप हमारी मैनेजमेंट से बात कर लो। तो जो भी सर्कमस्टांसेस आपकी मैनेजमेंट के होंगे उसके बेसिस पे आप एड्रेस करोगे, या आपकी लॉ रेगुलेशन जो या टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट जो स्पेसिफाई कर रही है जिसको आपको इशू करनी है रिपोर्ट। हम एड्रेस किसको करते हैं? जिसके लिए हम ये रिपोर्ट बना रहे होते हैं, either to the shareholder or to the T C W G of entity whose financial statements are being audited. Company के केस में हम जनरली शेयर होल्डर्स को एड्रेस करते हैं। वही मान लो किसी पार्टनरशिप फर्म को कर रहे हो तो पार्टनर्स को एड्रेस करोगे। Let's see this examples.
Messrs Smart and Associates audit कर रहा है हॉटमिल्स हॉटमिल्स लिमिटेड का। अब इसे एड्रेस कैसे करेंगे? To the members of Hot Mills Limited. वहीं अगर रीचा इंटरनेशनल एक पार्टनरशिप फर्म है dealing in exports of blanket, जिसकी आप पार्टनरशिप करने गए हो, तो आप यहाँ पे कैसे टाइटल करोगे show to the partners of Richa International. I hope you all are clear with this. Auditor's opinion. The first section of the auditor's report shall include the auditor's opinion and shall have the heading opinion. अभी तक तो आप मेन अपनी रिपोर्ट की डिस्क्रिप्शन दे रहे थे ना कि ये इंडिपेंडेंट ऑडिटर की रिपोर्ट है और ये इशू की गई है to the T C W G, ठीक है। अब आते हैं हमारी Audit Report की सबसे पहली सेक्शन पे, दैट इज़ ऑडिटर्स ओपिनियन, जिसके लिए हम पहले हेडिंग देंगे ओपिनियन। डायरेक्ट लिख नहीं दोगे मॉडिफाइड है मॉडिफाइड है क्या है, पहले शो करोगे कि हम यहाँ अब ओपिनियन बता रहे हैं। अब क्या आप अपनी वहाँ पे हेडिंग देके ओपिनियन डायरेक्ट ओपिनियन दे दोगे, या पहले आप ये बताओगे कि किसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे ओपिनियन दे रहे हो। सो ओपिनियन सेक्शन में Audit Report को ऑल्सो क्या क्या इंक्लूड करना है। सबसे पहला, कौन से एंटिटी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिट हो रही है, फिर ये बताओ कि हाँ फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिट की गई है। Identify the title of each statement comprising the financial statements, जो चैप्टर फाइव में हमने डिटेल में पढ़ा है। अब ओपिनियन देने से पहले एविडेंस तो बताओगे। रिफर करो to notes including summary of significant accounting policies. Specify करो date of period covered by each financial statement comprising the financial statement. अब ये क्यों लिखा है? फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक की हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट की ऑडिट करते हैं, बट कुछ फर्म्स ऐसी होती है जो नई नई स्टार्ट हुई होती है, उनका पहला साल एट मंथ्स में ही ख़त्म हो जाता है। तो आप ये स्पेसिफाई करोगे कितना पीरियड कवर्ड है, किस डेट से कवर्ड है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट की ऑडिट हो रही है उसमें, और उसके बाद आप अपनी ओपिनियन दोगे। अब अगर आपको अनमॉडिफाइड ओपिनियन देनी है तो आप इसे एक्सप्रेस कैसे करोगे, अपनी ऑडिटर की रिपोर्ट में इसे शो कैसे करोगे? तो आपका लॉ और रेगुलेशन आपको बताता है दो तरीके, जिस तरीके से आप अपनी अनमॉडिफाइड ओपिनियन को एक्सप्रेस कर सकते हो, जो आपको जिस टाइप ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सही लगे। सबसे पहला आप ये बोल सकते हो, in our opinion the accompanying financial statement present fairly in all material respects in accordance with the applicable FRF. In our opinion, the accompanying financial statements give a true and fair view of in accordance with applicable FRF.
अब तुम present fairly in material respect बोलो या give a true and fair view बोलो, इट्स ऑलमोस्ट सेम, इक्विवेलेंट होता है एक दूसरे से, बस लिखने का तरीका अलग है। बट मेक श्योर जब भी आप एक अनमॉडिफाइड ओपिनियन एक्सप्रेस करते हो तो ये बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट नहीं होगा अगर आप वहाँ पे कोई फ्रेज यूज़ कर रहे हो such as with the foregoing explanation और सब्जेक्ट टू। अब अगर आपने लॉ पढ़ी होगी ना, आपको पता होगा हम सब्जेक्ट टू जनरली कब लिखते हैं। ये पर्टिकुलर सिचुएशन है तो सही, बट सब्जेक्ट टू दिस, अगर ये ना हुई तो, या इसको ध्यान में रखते हुए ही हम इस चीज़ को वेरीफाई कर सकते हैं। तो ये सब्जेक्ट टू वाली चीज़ होनी नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि आप बोल रहे हो presently fair in all material respects, हर तरीके से, चाहे आप यहाँ से चेक करो, यहाँ से चेक करो, यहाँ से कहीं से भी आप चेक करो, ये जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये ट्रू और फेयर पिक्चर प्रेजेंट करती है। तो क्या इसमें तुम इसके बारे में लिखते हो क्या कोई किसी भी तरह का किंतु परंतु कुछ ऐसा लिख सकते हो? नहीं। तो अगर तुम ऐसा कुछ लिख रहे हो तो उसे बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट नहीं माना जाएगा। एज ये सजेस्ट कर रहा है कंडीशनल ओपिनियन की, मतलब एक पर्टिकुलर सिचुएशन अकर नहीं हुई ना तो हम कह सकते हैं कि हाँ ये प्रेजेंट कर रहा है फेयर व्यू, या मॉडिफिकेशन ऑफ ओपिनियन। जैसे चलो इसका भी एक एग्जांपल देखते हैं। Mister Amitabh and associates state audit है, स्टेट ऑडिटर है, रिंगस्टोन लिमिटेड की ऑडिट कर रही है, जो मैन्युफैक्चर करती है पेन ड्राइव्स को। और जो सी ए अमिताभ है वो इस व्यू से देख रहा है, उसके अकॉर्डिंग उसे लग रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रेजेंट कर रही है ट्रू एंड फेयर व्यू। तो आपको कह रहा है कि give the draft of the opinion paragraph of the audit report. Opinion सबसे पहले हमें क्या बताना है कि हाँ हमने ऑडिट की है रिंगस्टोन लिमिटेड की, फिर कौन से पीरियड की, तो which comprises the balance sheet as at thirty first March twenty twenty two and statement of P&L and notes to financial statement including summary of significant accounting policies, other explanatory information. And then अब ये पूरी चीज़ें स्पेसिफाई करने के बाद आप अपनी ओपिनियन बताओगे कि हमारी ओपिनियन पे and to the best of our information and according to the explanations given to the aforesaid financial statement, give the information required by act in the manner so required and give a true and fair view in conformity with accounting principles generally accepted in India of the state of affairs of the company as at 31st March 2022 and the P&L for the year ending on the date. तो सबसे पहले हमने ये बताया कि हाँ हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिट की है, इस साल के लिए ऑडिट की है, इस फर्म की हमने ऑडिट की है, क्या बेसिस पे की है, तो हमने स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल, नोट्स, जितने भी summary, significant accounting policy, other explanatory information है, हर एक चीज़ चेक की है। और इसके बाद हमारी ओपिनियन पे और जो भी हमें नॉलेज इंफॉर्मेशन मिली है उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे, जो भी एक्सप्लेनेशंस है उन सब के बेसिस पे, उन सबको ध्यान में रखते हुए हमारे हिसाब से जो भी एफोरसेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो ट्रू और फेयर पिक्चर प्रेजेंट करती है। एंड आफ्टर दिस आपको बताना है कि क्या बेसिस पे आपने ये ओपिनियन ड्रॉ की है। तो सबसे पहले आपने ओपिनियन लिख के अपनी ओपिनियन ड्रॉ की, उसके बाद आप दूसरा सेक्शन बनाओगे basis for opinion. The auditor's report shall include a section directly following the opinion section with the heading basis for opinion. आप ये नहीं कर सकते कि आपने ओपिनियन लिखी फिर बीच में और चार पांच सेक्शन घुसा दी और लास्ट में आप बेसिस फॉर ओपिनियन बता रहे हो। नहीं, ओपिनियन को फॉलो करते हुए साथ में ही आपको बेसिस फॉर ओपिनियन बतानी है। तो सबसे पहले आप ये बताओगे कि ये जो ऑडिट है ये कंडक्ट किया गया है in accordance with standards on auditing. फिर Audit Report की कौन सी सेक्शन में आपने ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी समझाई है, उस सेक्शन को रिफ़र करके बताओ कि ये ऑडिटर की ये ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। फिर ये भी बताओ कि ये जो ऑडिटर है उसके लिए आप एक स्टेटमेंट वहाँ पे इंक्लूड करो कि ये इंडिपेंडेंट है एंटिटी का, वो एंटिटी उस पर रिलाई नहीं कर रही या वो एंटिटी पर रिलाई नहीं कर रहा, वो इंडिपेंडेंट है in accordance with ethical requirements जो चाहिए होती है हमें ऑडिट के लिए। फिर ये बताओ कि ये सारी चीज़ें ये इंडिपेंडेंट ऑडिटर के अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ परफॉर्म किए गए जितने भी ऑडिट प्रोसीजर्स हैं in accordance with standards on auditing, उसके बेसिस में हमें जो भी एविडेंस मिली है वो सफिशिएंट और अप्रोप्रिएट है जिसके बेसिस पे हम ये ओपिनियन ड्रॉ कर रहे हैं। Thus basis for opinion section जो होता है वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कंटेक्स्ट प्रोवाइड कराता है about auditor's opinion. Now from the fifth point हम कल कंटिन्यू करेंगे, आज के लिए इतना ही। अगर कोई भी डाउट हो आप पूछ सकते हो। Telegram link की डिस्क्रिप्शन दी हुई, डिस्क्रिप्शन में Telegram link दी हुई है। So join the group and you can ask your doubts there. Thank you and all the best.